दोस्तों, पोस्ट ऑफिस के अंदर पाँच स्कीम्स मैं आपको आज ऐसे बताने वाला हूँ 2022 के लिए, जहाँ पे आपको बैंक से ज्यादा रिटर्न तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही आपको सेफ्टी भी मिलेगी और टैक्स बेनिफिट भी भर भर के मिलेगा। देखते रहिए इस वीडियो को।
अच्छा लगा तो सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन दबाना मत भूलना।
स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल TipsWala पर। दोस्तों, टैक्स प्लानिंग हम लोग अभी बहुत ज़्यादा शुरू करने वाले हैं, क्योंकि ये वाला फाइनेंशियल ईयर खत्म होने वाला, नया फाइनेंशियल ईयर आपका जल्द ही एक महीने बाद ही आपका शुरू हो जाएगा। इसके बाद हम लोगों को ज़रूरत है इन्वेस्टमेंट करने की Tax Saving Schemes में। एक बहुत बड़ी गलती लोग करते हैं कि लास्ट में नवंबर दिसंबर का टाइम जब होता है तब लोग टैक्स प्लानिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा घाटा हो सकता है, क्योंकि अगर आपको डेढ़ लाख वाली टैक्स बेनिफिट चाहिए एटीसी के अंडर जो आपको मिलता है, वो अगर लास्ट के टाइम पे आप पूरा करना चाहे तो आपको बहुत ज़्यादा मंथली इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। लेकिन शुरुआत से ही अगर आप करते रहे तो कम खर्चे में टैक्स की ज़्यादा बेनिफिट्स का लाभ आप उठा पाएंगे। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं, पांच ऐसे स्कीम्स मैं पोस्ट ऑफिस के आज बताने वाला हूं जहां पे आपको भर भर के टैक्स बेनिफिट मिलेगा और बैंक से तो बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो दोस्तों, हम लोग अभी देखेंगे कि 2022 में best tax saving investment schemes post office में कौन से है, जहां आपको Share Market में अगर म्यूचुअल फंड में डर लगता है पैसा लगाने में, आपको सेफ्टी भी चाहिए, आपको रिटर्न्स भी चाहिए, आपको टैक्स सेविंग भी चाहिए, तो यहाँ पोस्ट ऑफिस में आपको सब मिलेगा। तो ऐसे हम चार पांच स्कीम आज देखने वाले हैं। आइए देखते हैं स्क्रीन पर। तो ये आपके स्क्रीन के सामने आप देख पा रहे हो, आपके टोटल पांच स्कीम्स यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखे हैं। पहला स्कीम जो आपका पब्लिक प्रोविडेंट फंड PPF, इसके बारे में शायद आप लोग जानते होंगे, ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए ये स्कीम काम में आता है। ये पंद्रह साल इसका टेन्योर है, मतलब आपको पंद्रह साल के लिए यहाँ पैसे जमा करने पड़ेंगे और आप चाहे तो उसके बाद पंद्रह साल के बाद और भी आ, अपना टाइम पीरियड बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे सेवन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा और ये ई ई ई कैटेगरी में टैक्स सेविंग इसका होता है, यानी कि आप जो प्रिंसिपल लगाएंगे वो आपका टैक्स सेविंग में बेनिफिट आपको मिलेगा डेढ़ लाख रुपए तक सालाना। इसके बाद जो आपका इंटरेस्ट आएगा वो टैक्स फ्री आपका होगा और जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो भी टैक्स फ्री होगा। इसके बाद सुकन्या समृद्धि योजना, ये लड़कियों के लिए सरकार ने ये योजना बनाई हुई है, ये काफ़ी बेनिफिशियल योजना है। या 18 साल की उम्र से ऊपर अगर लड़की हो जाए और उसकी शादी हो जाए तो सारा का सारा मैच्योरिटी अमाउंट उस लड़की को मिलेगा, उसके शादी एजुकेशन के लिए उसके पेरेंट्स यूज कर सकते हैं। और मैक्सिमम टेन ईयर इसकी 21 साल है और यहाँ 7.6% का इंटरेस्ट रेट मिलता है। और यहाँ पे भी आपका प्रिंसिपल पे भी टैक्स बेनिफिट मिलेगा, इंटरेस्ट पे भी टैक्स बेनिफिट मिलेगा, मैच्योरिटी अमाउंट पर भी टैक्स बेनिफिट मिलेगा।
इसके बाद एनएससी की बात करते हैं, जो कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, यहाँ ये पाँच साल के लिए ये भी आपका स्कीम है और यहाँ पे आपको 6.8% का इंटरेस्ट रेट मिलेगा। यहाँ पे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट पे तो टैक्स बेनिफिट मिलेगा, लेकिन मैच्योरिटी अमाउंट पे नहीं मिलेगा। वहाँ जो भी टैक्स स्लैब के अंडर आप आते हो तो उसके हिसाब से आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। इसके बाद सीनियर सिटीजन सेविंग्स स्कीम है, ये 58 इयर्स, सॉरी, 55 इयर्स से 60 इयर्स के बीच में जो लोग आते हैं रिटायर्ड पर्सन, उनके लिए ये स्कीम है। और यहाँ पे आपको 7.4% का इंटरेस्ट रेट मिलेगा और सिर्फ प्रिंसिपल पे ही आप डेढ़ लाख तक का टैक्स बेनिफिट ले पाओगे हर साल। इंटरेस्ट पे नहीं मिलेगा कोई टैक्स बेनिफिट, मैच्योरिटी अमाउंट पे नहीं मिलेगा। इसके बाद पोस्ट ऑफिस का टाइम डिपॉजिट यानी कि Fixed Deposit जो हम बैंक्स में बोलते हैं, यहाँ पे अगर पाँच साल वाला ऑप्शन चूज करते हो तो 6.7% का आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा यहाँ पे, और सिर्फ और सिर्फ प्रिंसिपल अमाउंट पर ही आप सालाना डेढ़ लाख तक का टैक्स बेनिफिट ले पाओगे। अब दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो इंडिया पोस्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, गवर्नमेंट की वेबसाइट है, उस पर मैं आपको लेकर आया हूं। अब अगर डिटेल में आपको जानना है, जैसे कि मैं यहाँ पे नेशनल सेविंग्स टाइम डिपॉजिट ये ये वाला ऑप्शन खोलता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आ, यहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट जो है पाँच साल वाले ऑप्शन में 6.7% का मिलेगा। मिनिमम अमाउंट आपका हज़ार रुपये जमा करने का यहाँ पे, और फिर सौ के मल्टीपल में आप बढ़ा सकते हो, मैक्सिमम कोई लिमिट यहाँ पे नहीं है। और ये सिंगल अकाउंट होल्डर के लिए भी अवेलेबल है और आप ज्वाइंट अकाउंट अगर कराते हो तो भी अवेलेबल है ये। इसके बाद दोस्तों आ, हम आ, ये देख लेते हैं सीनियर सिटीजन सेविंग्स स्कीम। यहाँ पे अगर आप स्क्रीन पर देख पाओ तो ये आपका 7.4% का इंटरेस्ट रेट यहाँ पे आपको बता रहा है और यहाँ पे मैक्सिमम आप 15 लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हो और टैक्स बेनिफिट यहाँ पे डिटेल आप देख सकते हो नीचे। इसी तरीके से आप इस वेबसाइट पे बाकी के सेविंग्स स्कीम भी देख सकते हो सारे डिटेल में। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कीजिएगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा इससे, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि ऐसी वीडियो आगे जब भी मैं बनाऊं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं दोबारा आपसे बहुत जल्द मिलूंगा। टाटा।